नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel competition boss पर। मैं हूं Nitesh. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हमारा ये चैनल आपको एग्जाम की तैयारी कराने के लिए भी है। वैकेंसीज मैं आपको बताता हूं और इसके अलावा एजुकेशन से जुड़े अपडेट भी आपको देता रहता हूं। लेकिन एग्जाम की तैयारी करवाना, करंट अफेयर्स के बारे में आपको बताना, खास करके वो इशू जो काफ़ी हॉट होते हैं और एक एक इशू में से जहां 10-10, 12-12 क्वेश्चंस बन सकते हैं, ऐसे इशूज पर हम इस चैनल पर चर्चा भी करते हैं। तो आज एक ऐसे ही इशू पर हम यहाँ इस वीडियो में चर्चा करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूल जाना। इसके अलावा एक बात और बता देता हूं आपको, अभी कुछ ही दिनों बाद आपके रीट एग्जाम की तैयारी आप शुरू कर देंगे, सीटेट की तैयारी आप कर ही रहे होंगे। इन दोनों एग्जाम्स के लिए या फिर आप किसी भी स्टेट में टेट की तैयारी करें या फिर किसी भी लेवल पर टीचर भर्ती की तैयारी करें, संस्कृत के और आपके मेथडोलॉजी के और इसके अलावा एजुकेशन साइकोलॉजी के तीनों टॉपिक्स पर कम से कम 200 वीडियो आपको इसी चैनल पर अपलोड किए हुए हैं जिनका यूज आप कर सकते हैं। लास्ट टाइम जब रीट हुई थी तो उसमें 30 में से 28 क्वेश्चन वही आए थे जो हमने हमारे यहाँ करवाए थे। तो चलिए इन सबको तो आप देख लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा आप इंपॉर्टेंट बुक्स भी ले सकते हैं, उनके लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। फिलहाल हम बात कर रहे हैं एक ऐसे हॉट इशू, ऐसे हॉट टॉपिक पर जिसमें से 10 से 12 क्वेश्चन बनते हैं और आगे आने वाले सभी एग्जाम्स में गारंटी से 3 या 4 क्वेश्चन या मिनिमम 2 क्वेश्चन आपको टकरा सकते हैं। अब सबसे बड़ी बात तो ये होती है कि हॉट इशू आपने न्यूज़पेपर में पढ़ा तो उससे आप क्वेश्चन कैसे बनाएं, ये एक बहुत बड़ी कहानी है, ये आपको आनी चाहिए। तो ऐसी ही कोशिश हम लगातार करते रहते हैं और इसीलिए हमारे नोट्स की काफ़ी डिमांड्स भी रहती है। तो यहाँ आज बात करेंगे Keshvanand bharti मामले में। आपके दिमाग में तुरंत क्लिक कर गया होगा Keshvanand bharti बनाम केरल राज्य विवाद। ये विवाद क्या था, कौन सा संविधान संशोधन इससे जुड़ा हुआ है, इस विवाद में कौन कौन जज थे, कितनी सदस्यीय इसकी पीठ थी, इस पीठ के अध्यक्ष कौन थे, केशवानंद जी का दूसरा नाम क्या है, वो किस पीठ के मठाधीश थे, ऐसे बहुत सारे सवाल यहाँ बन जाएंगे। ठीक है, इसके अलावा आप देखेंगे संघवाद क्या है, धर्मनिरपेक्षता क्या है, ये सब चीजें भी, इनमें से भी काफी सारे क्वेश्चन जो बनते हैं वो सब आपको यहाँ इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को आपको पूरा देखना है, बस थोड़ा सा ये कष्ट करना है। और अगर आप इस वीडियो को स्किप करते हैं तो मान लीजिए आप नॉलेज स्किप करते हैं, so don't skip video, don't skip knowledge. तो चलिए देखते हैं Keshvanand bharti वाला मामला फिलहाल चर्चा में क्यों है। Keshvanand bharti जी की अब डेथ हो चुकी है, ठीक है, तो इसका मतलब ये पास्ट हो गया है, Keshvanand bharti जी हमें छोड़कर चले गए हैं, लेकिन कहा जा रहा है कि वो संविधान को बचाकर गए, तो ऐसा उन्होंने क्या किया, तो थोड़ा सा इस केस को समझना पड़ेगा। ठीक है, आज डेट है 7 सितंबर और इसका मतलब इनकी डेथ हुई है 6 सितंबर 2020 को। ये बात एक आपको ध्यान रखनी है क्योंकि कई बार ये डायरेक्ट क्वेश्चंस भी आ जाते हैं जब पेपर इजी होता है। तो, तो सबसे पहले तो Keshvanand bharti बनाम केरल राज्य विवाद की जो निर्णय था उस पर हम देखते हैं, क्योंकि ये तरीका आपको याद रखने के लिए सही रहेगा। तो सबसे पहले देखें कि इस विवाद का निर्णय कब आया। तो विवाद का निर्णय आया था आपका 24 अप्रैल 1973 को। ठीक है, तो Keshvanand bharti बनाम केरल राज्य विवाद का निर्णय की तारीख कौन सी है, 24 अप्रैल 1973। It means 1973 तो आपको याद रखना ही है, माइन्यूटली पूछते हैं तो इसमें 24 अप्रैल भी जुड़ जाता है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का निर्णय था इस खंडपीठ में तेरह सदस्य थे और अभी तक की एकमात्र ऐसी पीठ रही जिसमें हाईएस्ट मेंबर की संख्या तेरह रही है, जो केवल एकमात्र इस मामले में रही, क्योंकि उस टाइम खंडपीठ में तेरह ही मेंबर हुआ करते थे, सुप्रीम कोर्ट में तेरह ही जजेस हुआ करते थे, उन सबकी पीठ बनाई गई थी। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। इसके अलावा इसमें जो बहुमत था, जजों का जो बहुमत था खंडपीठ का निर्णय में, तो सात छह का बहुमत था, सात पक्ष में थे निर्णय में और छह असहमत थे। इसलिए केवल एक वोट से Keshvanand bharti जी विवाद को जीते थे और इससे काफी कुछ चेंजेस देखने को मिले। ठीक, इसमें निर्णय में क्या था, ये बात बार बार आती है, ये हर बार खास करके जब आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं, आईएएस की तैयारी करते हैं, पीएससी की तैयारी करते हैं, आरपीएससी करते हैं, किसी भी स्टेट में आप इस लेवल की तैयारी करते हैं, तो वहां केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य में विवाद जो आता है उसमें आपको ध्यान रखना है। फैसला क्या था कि संसद संविधान में संशोधन तो कर सकती है, ये बात एक अलग है, लेकिन संसद संविधान की मूलभूत संरचना में परिवर्तन नहीं कर सकती, ये इस फैसले में मुख्य बिंदु था। क्या था कि संसद संविधान की मूलभूत संरचना में परिवर्तन नहीं कर सकती। अब सवाल आता है कि मूलभूत परिवर्तन, मूलभूत संरचना क्या होती है, वो भी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा, क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट चीजें बारीकी से आपको समझनी पड़ेंगी। शुरू में ये चीजें कुछ और थी और धीरे धीरे इसमें जुड़ी थी चली गई। संविधान की मौलिक संरचना में जो चीजें हैं वो एक दर्जन से अधिक हो गई हैं अब, ठीक है। तो ये इसका निर्णय था। अब इसमें देख लेते हैं कि सरकार इसमें फायदे क्या मिले। एक तो सरकार इसमें तानाशाही नहीं कर सकती। मान लीजिए सरकार संविधान में संशोधन करना चाहे तो वो कर सकती थी, ऐसे में सरकार को तानाशाह बनने का अधिकार मिल जाता, लेकिन मूल संरचना में वो संशोधन नहीं कर सकती। ऐसे में सरकार की तानाशाही इस फैसले से कहीं ना कहीं रुकती है। दूसरी बात, न्यायपालिका और संसद में संतुलन स्थापित हुआ। ठीक है, न्यायपालिका और संसद में संतुलन स्थापित हुआ। कई बार क्रॉस मैचिंग वाले क्वेश्चंस आते हैं, वहां बहुत जरूरी है। तो पहला फायदा क्या था, सरकार की तानाशाही रुकी। दूसरी बात, न्यायपालिका और संसद में जो है संतुलन की स्थिति बनने लगी। तीसरा, केवल एकमात्र प्रकरण था जिसमें तेरह सदस्य थे पीठ में, है ना। इसके अलावा इसकी सुनवाई चली अड़सठ दिन, अड़सठ डेज इसकी सुनवाई चली थी। अब चीफ जस्टिस थे S M Sikri, chief justice थे एस एम सीकरी उस समय, जो इस संविधान पीठ के तेरह सदस्यीय संविधान पीठ के अध्यक्ष थे, या वो पीठ जिसके अध्यक्ष एस एम सीकरी थे, कौन सी थी, Keshvanand bharti बनाम केरल राज्य विवाद में ये पीठ थी। इसके अलावा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ क्या है एक्चुअल में, ये संसद को संविधान में संशोधन की शक्ति देता है, उसी के तहत संशोधन होते रहते हैं और सरकारें कानून बनाती रहती हैं। लेकिन ये निर्णय था वो ये कहता था कि संविधान में आप संशोधन कर लो, लेकिन भाई मूल संरचना को आप मत छेड़ो, उसको नहीं छेड़ सकते, ठीक है, वरना तो संविधान की जान ही निकल जाएगी। अब बात कर लेते हैं भाई कि ये सुनवाई कब से कब तक चली, यानी जब अड़सठ डेज चली तो डेट आप याद रख लें, इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ बहत्तर को इसकी सुनवाई शुरू हुई थी। फिर से सुनिए, इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ बहत्तर को इसकी सुनवाई शुरू हुई थी और तेईस मार्च उन्नीस सौ तिहत्तर को इसकी सुनवाई समाप्त हुई थी, लेकिन फैसला आया था चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को, पूरे एक महीने बाद इसका फैसला आया था।
तो अब बात होती है कि मूलभूत संरचना में परिवर्तन नहीं कर सकती संसद भी, लेकिन मूलभूत संरचना है क्या? तत्कालीन समय में तो संविधान पीठ ने मूलभूत संरचना के बारे में कुछ भी नहीं माना था, लेकिन मतलब स्पष्ट तौर पर कुछ निर्णय नहीं दिया गया, लेकिन फिर भी जो माना वो मैं आपको बता देता हूं। वो था आपका तत्कालीन समय में संघवाद, पंथ निरपेक्षता और लोकतंत्र, इनको माना गया था। लेकिन समय जब आगे आगे चला, समय का चक्र, तो इसमें आपके संविधान की सर्वोच्चता चौथे नंबर पर, फिर से एक नंबर से बताता हूं, संघवाद, पंथ निरपेक्षता, लोकतंत्र, संविधान की सर्वोच्चता, विधि का शासन, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, शक्तियों का पृथक्करण, धर्मनिरपेक्षता, संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य, संसदीय प्रणाली, स्वतंत्र व निष्पक्ष चुनाव, कल्याणकारी राज्य। ये आपके एक दर्जन बिंदु हैं जो आपके संघ के या संविधान के मूलभूत संरचना या मूलभूत ढांचे में माने जाते हैं। यानी कि संसद अगर परिवर्तन करेगी तो इनमें चेंज नहीं कर सकती, ऐसा माना इस फैसले में। अब बात करते हैं मूलभूत संरचना का महत्व क्या है। तो मूलभूत संरचना का महत्व अगर आपको समझना है तो फिर इसके लिए आपको एस आर बोम्मई केस समझना पड़ेगा, जो कि उन्नीस सौ चौरानवे का था। तो ये भी आप ध्यान रखें, एस आर बोम्मई केस किससे संबंधित है? मूलभूत संरचना से संबंधित है और 1994 में ये जुड़ा हुआ है। अब संविधान संशोधन कौन सा था जिसको लेकर के Keshvanand bharti बनाम केरल राज्य विवाद हुआ? तो वो था आपका उनतीसवां संविधान संशोधन या 29 संविधान संशोधन, ठीक है ना। तो ये वो संविधान संशोधन था जिसको लेकर के Keshvanand bharti और बनाम केरल राज्य विवाद था, इसमें डिसीजन आया। अब बात आती है ये मामला ठीक है, प्रकरण बना और इसमें फैसला आया, संविधान में मूलभूत संरचना में संसद चेंज नहीं कर सकती, लेकिन आखिर में मामला क्या था, कोर्ट में कैसे पहुंचा, तो एकदम थोड़ा सा अलग है, इसलिए कई बार चीजें बहुत महत्वपूर्ण हो जाती हैं और ट्विस्ट आ जाता है। तो मामला जुड़ा था ये भूमि को लेकर के। एक्चुअल में उन्नीस सौ बहत्तर में केरल में भूमि सुधार अधिनियम बना, जिसके तहत सरकार ने क्या किया, जो जमींदार थे और जितने मठ थे उनके हजारों एकड़ जमीन को अधिग्रहित कर लिया। इसको लेकर के Keshvanand bharti जी ने केस किया और ये केस चलते चलते सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया। उन्हें पता नहीं था कि मामला इतना हाईलाइट क्यों हो रहा है, क्योंकि उन्हें मालूम ही नहीं था कि मामला संविधान का है, जमीन से जुड़ा हुआ नहीं है। शुरुआत जरूर जमीन से हुई थी, लेकिन पहुंच गया संविधान की संप्रभुता तक। तो इसलिए यह मामला आगे तक चलता रहा। अब वकील इसमें कौन थे? नानी पालकी वाला जो एडवोकेट थे, उनसे इन्होंने सलाह ली थी और उसके आधार पर इन्होंने आगे केस किया। अब और कुछ क्वेश्चंस हम देख लेते हैं जो इसमें से बनते हैं। तो पहला है आपका, केरल के शंकराचार्य के नाम से किसे जाना जाता है? तो वो है आपके Keshvanand bharti को जाना जाता है। दूसरा है आपका, केरल की परंपरागत एक कला है, केरल की परंपरागत एक थिएटर कला है यक्षगान, इसको पुनर्जीवित करने का श्रेय भी Keshvanand bharti को ही है। तीसरा है आपके Keshvanand bharti निम्न में से कौन है? दार्शनिक हैं, शास्त्रीय गायक हैं और संत हैं, ये तीनों ही हैं, ठीक है, ये बात भी आपको याद रखनी पड़ेगी। अब इसके अलावा ये किस पीठ के मठाधीश थे? तो इनकी पीठ थी कासरगोड में इडनीर पीठ। कासरगोड में इडनीर पीठ है जिसके मठाधीश थे और ये शैव संप्रदाय से जुड़ी हुई है, यानी कि Keshvanand bharti शैव संप्रदाय से जुड़े हुए थे। ठीक है, उनतीसवां संविधान संशोधन ये था ही जिसमें Keshvanand bharti बनाम केरल राज्य विवाद जुड़ा हुआ है। तो ये काफी सारे क्वेश्चन थे, एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं। Keshvanand bharti बनाम केरल राज्य विवाद 1973, डिसीजन आया इसका 24 अप्रैल को, अड़सठ दिन इसकी चली सुनवाई। ठीक है, और इसमें तेरह सदस्यीय खंडपीठ थी, तेरह सदस्यीय पीठ थी जो बैठी थी सुप्रीम कोर्ट में, उसके अध्यक्ष थे एस एम सीकरी जो कि उस टाइम चीफ जस्टिस हुआ करते थे। नानी पालकी वाला इसके एडवोकेट थे और इडनीर पीठ जो है शैव संप्रदाय की है उसके ये अध्यक्ष हैं Keshvanand bharti. और इन्होंने केरल की जो थिएटर कला है उसमें यक्षगान जो थी उसको पुनर्जीवित किया, इन्हें वहां का शंकराचार्य भी कहा जाता है। इस तरीके से देखिए काफी सारे सवाल इसमें बन गए। एस आर बोम्मई केस भी 1994 वाला है, वो भी आपको एक बार याद हो जाना चाहिए। इसी वीडियो में आपको दो और इंपॉर्टेंट चीजें बता देता हूं। डेपा क्या है, DEPA क्या है, ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो जरूर टकराते हैं और ये की क्वेश्चंस होते हैं जिनको अगर आप नहीं कर पाए तो आप एग्जाम से बाहर हो सकते हैं। तो डेपा क्या है, DEPA, इसकी फुल फॉर्म है data empowerment and protection architecture, data empowerment and protection architecture, DEPA, DEPA एक ऐसा कानून है जो सरकार लाने जा रही है। इसका मतलब सरकार आपकी अनुमति से आपके डेटा को यूज कर सकती है। अब फायदा नुकसान एक अलग है, इसके लिए अलग से वीडियो बना दूंगा, पूरा डिटेल वीडियो आप देख सकते हैं। दूसरी चीज है second inning tap VRS 2020 क्या है। फिर से सुनिए, second inning tap VRS 2020 क्या है। एक्चुअल में एसबीआई में वीआरएस के लिए लाई हुई सरकार की स्कीम है जो दिसंबर में शुरू होगी। ठीक है, और इसमें कर्मचारी वीआरएस ले सकते हैं। सरकार इनडायरेक्टली चाहती है कि कोई भी व्यक्ति 25 साल से अधिक सर्विस ना करे, या फिर जिसकी एज 55 उम्र हो गई हो, 55 साल की हो गई हो, वो अपना आप रिजाइन दे दे या वीआरएस ले ले। तो सरकार की ये स्कीम है जो कि 1 दिसंबर से फरवरी तक चलने वाली है। तो ये इसका टेंटेटिव डेटा है, इसके लिए भी मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, क्योंकि इस तरह के वीडियोस मैं लगातार इस चैनल पर बनाता रहता हूं करंट इशू संबंधित। उनमें से क्वेश्चंस निकालना आप सीख जाएंगे तो आपको भविष्य में काफी फायदे मिलने वाले हैं। तो ये सब चीजें थी जो इस तरीके से क्वेश्चन बन जाते हैं कई बार और हमारे दिमाग से स्लिप हो जाते हैं, लेकिन फिर से मुझे लगा कि आपको ये रिवाइज हो गया होगा और आने वाले सभी एग्जाम्स में आपको इसमें से एक या दो क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देंगे आप तो वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, ऐसे किसी यूजफुल वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार।